तो आज मैं आपको मिलाना चाहता हूँ, आज हमारे पास हेमंत जी हैं जिनका मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का कोर्स कंप्लीट हो गया है और इनको सीखने में इन्होंने ज्वाइन किया था मेरे पास बाईस तारीख को ज्वाइन किया था और आज इनका पूरा कोर्स कंप्लीट हो चुका है। और इनका जो कोर्स का जो ड्यूरेशन होता है वो तीन महीने का होता है, लेकिन जो ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो ज़्यादा समय देते हैं तो उनका जो कोर्स नब्बे दिन का कोर्स होता है वो पैंतालीस दिन में कंप्लीट हो जाता है। लेकिन जो सर्टिफिकेट्स आपको मिलता है वो पूरा तीन महीने का ही मिलता है, क्योंकि सर्टिफिकेट पैंतालीस दिन का कोई सर्टिफिकेट नहीं होता। जो सर्टिफिकेट का ड्यूरेशन होता है वो कितने टाइम का होता है, वो पूरा नब्बे दिन का होता है, नाइन्टी डेज़ का पूरा सर्टिफिकेट मिलता है। तो आज इनका पूरा कोर्स कंप्लीट हो गया है। पूरा कोर्स कंप्लीट होने के बाद और ये अब अपना जा रहे हैं। और सबसे पहली बात क्या है कि इनका ओपिनियन ये है कि ये यहाँ लोकल से ही रहने वाले हैं और यहाँ पर लोकल में एक जगह पड़ती है जिसको हम लोग पुखराया बोलते हैं। पुखराया पड़ता है ना?
जी सर।
हाँ, पुखराया पड़ता है। और ये मेरे पास जो ट्रेनिंग के लिए आए थे तो इनसे पहले इनके एक फ्रेंड थे, वो सीख गए थे, लेकिन उन्होंने पहले ये ट्रस्ट नहीं सोचा कि मतलब हमको मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम सीखना चाहिए। ये सोचते कि ऐसे ही सीख सकते हैं। तो इन्होंने क्या किया कि अपना एक दोस्त था उसको बोला कि तू चला जा, वहाँ पर एक मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का सर है, वो कोर्स सिखाते हैं, तुम जा कर सीखाओ। तो उसने क्या किया कि वो मेरे पास जानकारी के लिए आए, फिर उनको अच्छा लगा, उन्होंने क्लास स्टार्ट करी, पूरा मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का कोर्स सीख लिया। उसके बाद आज पुखराया में एक दुकान है, वहाँ पर दुकान पर बैठ करके काम करता है वो लड़का, है ममता टेलीकॉम।
ममता टेलीकॉम। ममता टेलीकॉम।
तो वहाँ पर दुकान वाले ने बोला कि भाई तुम हमारे पास नौकरी के लिए आए हो तो हम तुमको नौकरी कैसे दे देंगे, तुमको काम आता हो तो ठीक है, या तुम सीखाओ जा करके। तो इन्होंने इनसे जाने कैसे मिल गया, तो इन्होंने बोला कि तुम वहाँ पर चले जाओ, वहाँ सीखाओ जा करके। वो लड़का मेरे पास सीख कर गया और इनको भी नहीं बिलीव था कि मतलब कोई दो तीन महीने में ऐसा कोई काम सीखा भी जा सकता है। फिर उसने पूरा सीख लिया। उसका उसका क्या नाम था उसका?
साकिब, सनी, दो लड़के थे।
सनी नाम था पहले। जब सनी ट्रेनिंग लेकर गया तो सनी के बाद फिर एक और उसका दोस्त था, साकिर नाम था, वो कहता यार तुम तो दो तीन महीने में काम सीख गए, अब मैं भी सीख लेता हूँ। तो फिर उसने भी, साकिर ने भी मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग कोर्स को ज्वाइन किया और उसने भी पूरा ट्रेनिंग लिया, वो भी सीख गया। जब पहली बार एक सीख गया, फिर उसके बाद दूसरा सीख गया, तो इनको छः महीने बाद फिर इन्होंने सोचा कि यार क्यों हम भी सीख लें, हम दूसरे को सलाह दे रहे हैं, आज वो सीख करके वो सेट हो गए, हमने ही सेट कर दिया, लेकिन हम नहीं सीख पाए। तो फिर इन्होंने अपने ट्रेनिंग को ज्वाइन किया और आज इनका पूरा कोर्स कंप्लीट हो गया है। ये हमारा कहने का रिव्यू का मतलब ये है कि बहुत ऐसे लोग होते हैं कि जो अपने लाइफ में पहले खुद नहीं करते, दूसरे को सलाह दे देते हैं कि चलो तुम कर लो, लेकिन जब वो सफल हो जाता तो फिर हमको भी लगता है कि हमको भी करना चाहिए। अच्छा, मोबाइल फ़ोन में सक्सेसफुल होने का सबसे बड़ा कारण क्या है कि ये एक ऐसी चीज़ है जिसकी हर जगह डिमांड है। मुझे नहीं लगता कि आज ऐसा कोई आदमी नहीं है जो मोबाइल फ़ोन से ग्रसित ना हो। मोबाइल फ़ोन का कोई भी आदमी अगर बेरोजगार है या कहीं काम कर रहा है या नहीं कर रहा है या कोई सर्विस कर रहा है या अपने क्षेत्र में कुछ अपना भी छोटा मोटा बिजनेस करना चाहता है, तो अगर ये मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग से संबंधित अगर अपनी दुकान खोलना चाहता है, शॉप करना चाहता है या किसी के भी दुकान में काम करना चाहता है, अगर आप किसी की दुकान में काम करने के लिए जाते हो और अगर आपको नॉलेज नहीं है तो समझ लीजिए आप टेम्पर कवर का काम करोगे, सामान बेचने का काम करोगे, साफ़ सफाई का काम करोगे, देखने का काम करोगे। हाँ, अगर तुमको नॉलेज है तो तुम किसी की दुकान में भी जाकर के काम करोगे तो फिर समझ लीजिए फिर यही बोलेगा कि वो भैया आएंगे तभी मोबाइल फ़ोन ठीक होगा। क्यों? क्योंकि वो भले ही दुकान का ऑनर क्यों ना हो, लेकिन आपका वेट करता रहेगा। क्यों वेट करता रहेगा? क्योंकि वो जब आप आएंगे तभी मोबाइल फ़ोन को रिपेयर करेंगे। तो जो आदमी सीखा हुआ होता है, ट्रेंड होता है, उसको एक अलग वैल्यू होती है। क्या अलग वैल्यू होती है कि अगर उसकी चेयर है तो उसकी चेयर में कोई टच नहीं कर सकता, वहीं पर बैठेगा, वो जाके कहेगा इसने सामान कौन इधर उधर किया हमारा, यहाँ रखा हुआ था। तो बोलेगा अरे भैया हमने नहीं रखा, वहीं रखा था, तो अपना वहीं सामान देख लो। क्यों बोलेंगे? क्योंकि वहाँ पर वो बेशक उस दुकान का मालिक है या नहीं, ये बात मायने नहीं रखता, लेकिन वो अपने काम का मालिक है। और ज़िंदगी में अगर कहीं भी इंसान चला जाता है तो काम की पूजा होती है, बाकी किसी चीज़ की पूजा नहीं होती। अगर कहीं भी अगर नौकरी करने वाला भी होता है, कहीं काम करने वाला होता है, तो जिस आदमी को काम आता है तो कहते हैं ना, जिसके काम आता है उसको दुनिया तेल लगाती है, और जिसको काम नहीं आता तो दुनिया उसको साइड कर देती है। क्या कर देती है? जाओ ये कर लो, वो कर लो, वो कर लो। लेकिन अगर आज आपके अंदर हुनर है, आपके अंदर कोई नॉलेज है, कोई भी चीज़ ऐसी जो गट्स है जो आप कर सकते हैं, कोई दूसरा नहीं कर सकता, तो जाहिर सी बात है, मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि आपके पीछे लाइन ज़रूर लगी होगी। ये खाली ऐसा मैं नहीं कह रहा, मैंने अपना खुद का एक्सपीरियंस भी देखा हुआ है, लोगों को भी देखा हुआ है, और आज इतने सारे लोगों को मैंने सिखा करके भेजा हुआ है कि आज वही एक लड़का था मेरे पास, सुजीत करके लड़का था जो सीख के गया हुआ था, पहले एक दुकान में काम करता था, उसको मात्र पैंतालीस सौ रुपये मिलते थे, लेकिन बाद में जब उसने कोर्स कंप्लीट कर लिया तो उसी दुकान में फिर रिपेयरिंग भी करना स्टार्ट कर दिया। जैसे उसका कोर्स फाइनल हुआ, अपना सारा सॉफ्टवेयर लिया, तो उसी दुकान में बोला कि भैया मैं बारह हज़ार रुपये लूँगा, तब कल से आऊँगा। तो दुकान वाले ने खुद ही बोला ठीक है तू बारह हज़ार ले ले, तू काम करना, अपना काम काउंटर वाला ले, अपना काम करना शुरू कर दो, हम तुमको बारह हज़ार देना शुरू कर देंगे। उसने काम करना शुरू कर दिया। तो जाहिर सी बात होती है, ये काम कैसे पैदा होता है? पहले भी वही सुजीत था, बाद में भी वही सुजीत था, सिर्फ फर्क क्या हुआ, एक ट्रेनिंग का। अगर आपके अंदर एक अच्छी ट्रेनिंग होती है, आपको किसी भी चीज़ के बारे में नॉलेज होती है, वो पूर्णतः नॉलेज होती है कि आप बेहतर तरीके से कर सकते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि आपको कोई सफल होने में कोई प्रॉब्लम आए या कोई दिक्कत आए या आपको कोई ज़िंदगी में फेल कर सके। ज़िंदगी में कहते नहीं, एक आध बार आदमी पढ़ा हुआ आदमी भी फेल हो सकता है, लेकिन कड़ा हुआ आदमी कभी नहीं फेल हो सकता है। क्यों नहीं फेल हो सकता? क्योंकि हुनर ऐसी चीज़ होती है जो कभी किसी का मोहताज नहीं रखती। एक बार शिक्षा भी एक समय ऐसा आता है जब फेल हो जाती है। आज भी मेरे पास बहुत सारी डिग्री है, लेकिन वो सारी मेरी डिग्री एक जगह पर पड़ी है, चार पाँच साल ऐसा होगा कि मैंने उसको देखा भी नहीं है। लेकिन आज मेरे पास जो हुनर है, जो मेरे हाथ में काबिलियत है, वो मेरे पास हमेशा है और मेरे पास ज़िंदगी भर रहेगी। तो कहते नहीं है, इंसान को काबिल होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो काबिलियत ही उसको आगे तक ले जाती है।
तो आप बताइए सर अपने बारे में थोड़ा सा, और आपने कैसे ट्रेनिंग लिया, कितना समय हो गया आपको सीखते सीखते, ताकि और लोगों को भी एक्सपीरियंस मिले।
हमारा नाम हेमंत यादव, मैं पुखराया से रोज़ अप डाउन करता हूँ ट्रेन से और काफ़ी थक भी जाता हूँ, मगर ये है कि मेहनत करते रहे और आगे बढ़ते रहे। मोहित सर हैं, बहुत अच्छा सिखाते हैं। राघवेंद्र सर जी ने काफ़ी अच्छा सिखाया और पढ़ाया है। जैसे हमें कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो सर से पूछते हैं कि सर ये कैसे होगा। इनकी वीडियो भी सर के हम देखते हैं काफ़ी। जैसे वीडियो में काफ़ी कुछ चीज़ें ऐसे नहीं बता देते हैं तो फिर हम दोबारा फिर पूछने आ जाते हैं कि सर ये बताओ। मतलब पूछने में कोई मतलब संकोच नहीं होने चाहिए और सच्चे दिल से और मन से काम सीखो और आगे बढ़ो, बस यही आपसे हम कहना चाहते हैं।
इससे पहले आप क्या करते थे?
इसके पहले सर पहले हमने इंटर पास किया, फिर इसके बाद थोड़ा पैसे की दिक्कत थी तो पहले हमने सोचा चलो इन्वर्टर का काम सीख लें। तो मोहल्ले में दुकान थी सर्विस नाम सर्विस अचान की, वहाँ पर हम काम सीखने गए तो वो बस मेहनत कराते रहते तो काम सिखाते नहीं थे। हम पूछते थे ये इससे बताओ मतलब इसमें क्या होएगा, तो कहते हैं कि इतनी जल्दी सीख के क्या करोगे, अभी जल्दी सीख जाओगे तो आगे बढ़ जाओगे, दुनिया की बातें करते थे। तो फिर इसके बाद हम थोड़ा और कार का काम देखने गए तो उधर भी, भी मेहनत कराते थे। तो हमने सोचा कि तो फिर पॉलीटेक्निक मतलब ये ट्रिपल सी की, फिर इसके बाद फिर मॉल में हमने काम किया, ट्रेंड्स बी हज़ार दोनों मॉल में, वो सर दस पंद्रह हज़ार रुपये कमा के फिर तो पापा ने थोड़ी बहुत मदद की। फिर इसके बाद इधर हम काम सीखने आए तो फिर अब एक दुकान मिल गई सागर मार्केट में, इधर हम प्रैक्टिस करेंगे तीन चार महीने, इसके बाद अपनी हम दुकान पर्सनल खोलेंगे। और ये मोबाइल काम बहुत अच्छा है और बस इतना ही कहना चाहता हूँ, आप सब लोग भी अच्छे से काम सीखें और अपना भविष्य आगे बनाएं।
तो जैसा कि मैं कहना चाहता हूँ कि सर ने कई सारे काम किए, ऐसा नहीं कि ऐसा नहीं कि एक ही काम पे कई सारे काम किए। कई सारे काम करने के बाद ट्रेनिंग का भी प्रयास किया कि बहुत ऐसे लोग होते हैं, कहते हैं कि हुनर सीखने के लिए कोई आदमी मैकेनिक का काम सीखने लगता है, जैसे इन्वर्टर का काम सीखना शुरू किया, लेकिन बात यही होता है कि आजकल के समय पे क्या होता है, कोई अच्छा सिखाने वाला नहीं मिलता। अगर आप किसी दुकान पे लग जाते हो तो सीखने के लिए जाते हो, लेकिन वो सिखाने के नाम पे सिर्फ आपसे काम कराते हैं, लेकिन आपको एक अच्छी ट्रेनिंग नहीं देते। लेकिन हमारे देखो, मेरे सबसे पहली बात क्या, हमारे पास जितने भी सारे स्टूडेंट्स आते हैं वो अच्छी तरीके से सीख करके जाते हैं। जो आज आपसे पहले बात करेंगे वही आपसे ज़िंदगी भर बात होती रहेगी, और इस बात का मेरे से विश्वास ज़रूर रहेगा कि आपको हमेशा सपोर्ट मिलेगा और हमेशा ट्रेंड होकर के जाएंगे। क्योंकि मेरे जीवन का एक ही उद्देश्य है कि मैं चाहता हूँ कि हर एक आदमी के हाथ में स्किल हो। अगर वो इस हाथ में स्किल है तो वो कभी मुझे नहीं लगता कि बेरोजगार रह सकता है। कहते हैं ना, दुनिया जहान में गरीबी को दूर करने का कोई कारण नहीं बना है, लेकिन अगर आदमी के हाथ में हुनर है तो कम से कम वो अपने जीवन को चला सकता है और किसी के सामने हाथ फैलाने के लिए खड़ा नहीं होगा। क्यों नहीं खड़ा होगा? क्योंकि उसके हाथ में हुनर है। और कहते हैं जिस आदमी के हाथ में हुनर होता है तो हुनर बोलता है कि काम करके उसको देगा तो उसके बदले उसको क्या मिलेगा, पैसा मिलेगा। मार्केट का एक ही दस्तूर है, अगर आप काम करके दोगे तो आपको सौ परसेंट आपको पैसा मिलेगा, अगर आपको काम करके नहीं दोगे तो आपको पैसा नहीं मिलेगा। तो मेरी तरफ से एक ही बात है कि हम आपको हंड्रेड परसेंट तरीके से आपको सिखा करके भेजेंगे, भले ही सीखने में समय ज़्यादा क्यों ना लग जाए। और सीखने में कोई भी प्रॉब्लम आए, कोई भी बात आए, कहते कहते नहीं है इंसान रहता है तो परेशानियां कहाँ नहीं होती हैं, परेशानियां हर जगह होती हैं। लेकिन हम लोग अगर अपने लक्ष्य से भटक जाते हैं, अपने लक्ष्य को छोड़ देते हैं कि हमारा ट्रेनिंग ही पहला फोकस है, ट्रेनिंग ही ट्रेनिंग सब कुछ पहले है, तो समझ लीजिए फिर उसके सामने सब चीज़ें बेकार हैं और हमको हमारा लक्ष्य हासिल हो जाता है। और जिस दिन आदमी का टारगेट अचीव हो जाता है, आदमी का टारगेट पूरा हो जाता है। आज मैंने आठ साल दस साल पहले जिन बच्चों को सिखाया था, आज जो मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की दुकान अच्छे से चला रहे हैं, आज भी सफलतापूर्वक जब आते हैं, मिलते हैं, आकर के पैर छूते हैं, बात होती है, कहते हैं कि सर कम से कम नहीं है तो आज तीस चालीस पचास हज़ार रुपये काम हो जाता है। आज समझ लीजिए ऐसे भी बच्चे हैं जिन लोगों ने बीस हज़ार तीस हज़ार में मोबाइल फ़ोन की दुकान खोली थी, आज मेरे पास आते हैं तो कम से कम लाखों रुपए का सामान एक बार में लेके जाते हैं। तो जब कोई आदमी अगर पंद्रह दिन के अंदर एक लाखों रुपए का सामान खरीद के लेके जा रहा है तो जाहिर सी बात है कि उसका कहीं ना कहीं प्रॉफिट तो हो ही रहा है ना। कि जो बीस तीस हज़ार से काम स्टार्ट करे, लाखों से काम अगर हो जाए तो इसका मतलब है उसका फ़ायदा ही फ़ायदा है। और हमारा यही लक्ष्य है कि आप अच्छे से सीख करके हमेशा सफलतापूर्वक काम करें और दूसरे को भी सपोर्ट करें। यहाँ पर जितने भी सब लोग ट्रेनिंग लेने के लिए आते हैं तो हो सकता है किसी के अंदर जानकारी कम हो, किसी के अंदर जानकारी ज़्यादा हो, किसको कम समझ में आता हो, किसी को ज़्यादा समझ में आता हो, लेकिन यहाँ पर हम लोग एक बैच में इकट्ठा हुए हैं तो एक बैच में इकट्ठा होने का यही हमारा एक उद्देश्य है। या आपके लोगों का भी एक ही फ़र्ज़ बनता है, अगर हो सकता है कि कोई चीज़ आपको नहीं समझ में आती या इनको कम समझ में आती है या आपको ज़्यादा समझ में आती है, तो एक दूसरे के साथ में ज़रूर शेयर करें, क्योंकि अगर एक दूसरे के साथ में शेयर करेंगे तो आपकी भी नॉलेज बढ़ेगी और अगर उसको भी आप कहीं ना कहीं मदद करते हैं, क्योंकि ज़िंदगी में कभी ऐसा नहीं कि गुरु उस्ताद ही उसको हमेशा सिखाते हों, उसके साथ में और भी जो दस लोग रहने वाले हैं वो भी उसको सिखाते हैं। वरना आज तक गुरु उस्ताद कोई ऐसा तो नहीं हुआ जिसने दारू पिलाना सिखाया हो, दारू पिलाना तो दोस्त यार ही सिखाते हैं। उसी तरीके से क्या होता है कि ये कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमेशा दोस्त यार ही सिखाते हैं। तो आप भी जब आप जुड़े हुए हो तो ये एक अपना काम जो सीखने के लिए आए हो, अगर किसी को कोई चीज़ समझ में आ जाती है तो आप क्या करो, एक दूसरे के साथ में शेयर करो, एक दूसरे को समझाओ, क्योंकि जितना आप एक दूसरे को नॉलेज एक ऐसी चीज़ होती है जितना बढ़ती है उतना बढ़ती है, और बाकी सारी चीज़ें ऐसे हैं जितना बढ़ती है उतना घटती है। नॉलेज ही एक ऐसी चीज़ है जो बांटने पर बढ़ती है। तो आप लोग खूब बांटो और अपने को भी अपडेट करो, अपने सामने वाले को भी अपडेट करो। तो आप अच्छे तरीके से सफलतापूर्वक काम करें। हमारी टीम आपको हमेशा सपोर्ट करेगी। हम हैं, अमित सर हैं, मोहित सर हैं, सभी लोग आपको सपोर्ट करेंगे। और कभी कोई प्रॉब्लम आए, मैं आपको वीडियो के माध्यम से कहता हूँ, कभी कोई प्रॉब्लम आए, ज़िंदगी में कोई प्रॉब्लम आती है, अगर सीखने से संबंधित, काम करने से संबंधित या अपडेट होने से संबंधित, तो आप मेरे पास बिल्कुल निश्चिंत होकर के आइएगा और आपको हमेशा की तरह सपोर्ट मिलेगा। ये सर्टिफिकेट एक हमारा एक आपको मिलता है, लेकिन हमारा तुम्हारा व्यवहार तभी ख़त्म होगा जब हम तुम एक ज़िंदगी भर एक दूसरे के साथ में जुड़े रहेंगे और आप अच्छी तरीके से सफल नहीं हो जाते हैं। Thank you दोस्तों।
Yeah.